दोस्तों, अगर आप Hikvision डीवीआर की Recording चेक करना चाहते हैं और आपको कोई दिक्कत आ रही है या आपको पता ही नहीं है कि Hikvision डीवीआर की Recording चेक कैसे होती है, तो क्या करना पड़ेगा, तभी आप इस वीडियो में आए हैं। सो गाइस, इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं कैसे आप Recording चेक कर सकते हैं। अगर आपकी Recording प्ले नहीं हो रही तो क्या पता आपकी हार्ड डिस्क खराब ना हो, तो हार्ड डिस्क चेक कैसे करते हैं वो भी आपको इस वीडियो बताने वाला हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलशन, लेके चलूंगा आपको अपनी डीवीआर की स्क्रीन पे और दिखाऊंगा Recording चेक कैसे होती है। सो गाइस, आ गए हैं डीवीआर पे। तो सबसे पहले हमें चेक करना है कि हमारी Recording हो भी रही है नहीं हो रही। सो गाइस, आप देखेंगे ये जो मार्क है जो कि आपको दिख रहा है मेरे चारों कैमरों पे आ रहा है, ये जो रेड कलर का बॉक्स बना हुआ है ये बेसिकली Recording शो करता है। आपकी Recording हो रही है वो इस चीज़ से क्लियर हो जाएगी कि हाँ Recording हो रही है। अब बात करते हैं अगर ये मार्क नहीं आ रहे तो क्या इशू हो सकता है। हो सकता है क्योंकि हार्ड डिस्क में दिक्कत हो, एक बीप की आवाज़ आती है continue P P like that, तो अगर आपकी हार्ड डिस्क खराब होगी तो वो बीप की आवाज़ आती है। लेकिन फिर भी आपको चेक करनी कि भैया मेरी हार्ड डिस्क लगी कितनी है और वो Recording क्यों नहीं कर रही, इसका स्टेटस फॉर्मेट है कि नहीं है। क्योंकि जब भी हम डीवीआर को इंस्टॉल करते हैं तो हमें हार्ड डिस्क को फॉर्मेट करना चाहिए। जब तक हम हार्ड डिस्क को फॉर्मेट नहीं करते डीवीआर के अकॉर्डिंग, तब तक वो Recording स्टार्ट नहीं करता। तो कहाँ पे आपको हार्ड डिस्क फॉर्मेट करनी पड़ती है उसको लेकर चलूँगा आपको यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन वाले ऑप्शन में। आप देख रहे हैं यहाँ पे एक ऑप्शन है कॉन्फ़िगरेशन। अगर आप यहाँ माउस लेके आएंगे तो लिख के आ जाए कॉन्फ़िगरेशन, तो आपने यहाँ पे आना है। और गाइस यहाँ पे आपको मिलता है एक रिकॉर्ड का ऑप्शन, तो आप अपने माउस को लेके आइए, यहाँ पे आप रिकॉर्ड पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे आने के बाद आप देख रहे हैं आपका यहाँ पे दिख रहा होगा आपको स्टेटस, जैसे कि यहाँ पे मेरे को दिख रहा है मेरी कितनी हार्ड डिस्क लगी हुई है। तो मेरी हार्ड डिस्क लगी हुई है फोर सिक्सटी फाइव जी बी। इसका मतलब कि पाँच सौ जी बी हार्ड डिस्क है, जिसमें से पैंतीस जी बी सॉफ्टवेयर लेता है, कंज्यूम कर लेता है। बाकी की जी बी Recording के लिए फ्री स्पेस होती है। तो जैसे फोर सिक्सटी फाइव जी बी इसमें स्पेस है हार्ड डिस्क के अंदर। फ्री स्पेस कितना है? फ्री स्पेस थ्री नाइन्टी सेवन GB है। अभी Recording में जो हुई है उस पर अभी तीन सौ सतानवे जी बी फ्री पड़ा हुआ है। अब गाइस इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे जो स्टेटस आ रहा है वो आर डब्ल्यू आ रहा है कि रीड भी हो रही है और राइट भी हो रही है। आप देखेंगे स्टेटस का ऑप्शन, आप देखेंगे यहाँ पे स्टेटस का ऑप्शन तो रीड भी है राइट भी है, आर ऑब्लिक डब्ल्यू, रीड भी हो रही है राइट भी हो रही है। अगर ये अनफॉर्मेट आ रहा है तो आपको क्या करना पड़ेगा वो भी आपको बताऊंगा। गाइस अगर अनफॉर्मेट आएगा तो ये चेक बॉक्स पे आपने क्लिक लगाना है और इंसलाइज पे क्लिक करना है। सिंपली आपने यहाँ पे लगाना है क्लिक I N, simply आपने यहाँ पे क्लिक लगाना है और यहाँ से इंसलाइज पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको ऑप्शन मिलेगा ओके ऑल डाटा इरेज। अभी तक का जो भी डाटा इसमें सेव होगा वो सारा उड़ जाएगा, तो नई हार्ड डिस्क में तो उड़ाना ही पड़ता है। तो इस तरीके से आप अपनी हार्ड डिस्क को फॉर्मेट कर सकते हैं। अब बात आती है आपकी Recording, भाई आपको फॉर्मेट क्यों करना है। पहले तो आप ये चेक करो कि आपकी Recording है भी कि नहीं है। तो Recording चेक कैसे कर सकते हैं वो आपको बता देता हूँ। तो एक बार बाहर आ जाते हैं। सो गाइस यहाँ पे सेकंड ऑप्शन मिलता है आपको Playback का, जो आपको ऊपर दिख रहा है, पहला लाइव का है, दूसरा Playback का है। ये वाला Playback का ऑप्शन है, तो आपने सिंपली इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
यहाँ पे आने के बाद आप देख रहे हैं लेफ्ट हैंड पे कैमरा नंबर आ रहे हैं, या camera one, camera two, camera three, camera four, IP कैमरे के ऑप्शन भी आ रहे हैं। तो सिंपली ये ऑप्शन हो गया आपके कैमरा नंबर के। तो आपने जिसकी भी Recording चेक करनी है, जैसे सपोज मुझे कैमरा नंबर वन की Recording कब की चेक करनी है, नीचे आपको डेट दिखाई देगी। आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको कैलेंडर दिख रहा है, जैसे आपको दिख रहा है अक्टूबर और थर्टी वन पे आप देख रहे हैं मार्किंग हो रखी है, इसका मतलब कि थर्टी वन की मेरी Recording है। तो अब मुझे आज की Recording चेक करनी है तो मैं सिंपली आज वाली डेट पे क्लिक कर लेता हूँ थर्टी वन पे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आप देखेंगे ऊपर कैमरा नंबर मांग रहा है, तो कैमरा नंबर वन और टू को सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे मुझे एक नंबर कैमरा Recording और दो नंबर कैमरा Recording देखनी है। सो गाइस ये दोनों कैमरा Recording मेरी आ गई है। नीचे आपको लाइन भी दिखेगी, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं ये आपको लाइन दिख जाएगी यहाँ पे कि मेरी Recording इसकी हो रखी है। अब आपको नीचे कैलेंडर देखेंगे आप तो आपको नीचे दिखेगा कि तीस तारीख भी हाईलाइट हो रही है और उनतीस तारीख के ऊपर भी एक ब्लू मार्क बना के आ रहा है, मतलब मेरी तीस की Recording भी है और उनतीस की Recording भी है। अब मैं चाहता हूँ अपनी Recording उनतीस तारीख की देखना, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे सिंपली यहाँ से डेट को सिलेक्ट करना पड़ेगा उनतीस तारीख। उनतीस पे जैसे ही डबल क्लिक मारूंगा मैं, मेरी उनतीस तारीख की Recording प्ले हो जाएगी। गाइस यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है फास्ट करने का, बैक करने का, सारे ऑप्शन। या वन इंटू देख रहे हैं, ये स्पीड है जो वन इंटू आपको दिख रही है, ये स्पीड है। अगर मुझे इसको फास्ट करना है तो मुझे इस ऑप्शन पे क्लिक करना है, जिससे कि मेरी स्पीड बढ़ जाएगी। जो आप टाइम देख रहे हैं, मैं एक बार एक कैमरे को बड़ा कर देता हूं ताकि आपको सेकंड्स और मिनट दिखाई दें। सो गाइज ये मेरा एक कैमरा बड़ा है, आप यहाँ पे टाइम देखेंगे तो उनतीस तारीख की सुबह छः बज के बत्तीस मिनट की Recording है। तो आप इस पे देखेंगे और मैं यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड पे क्लिक करूंगा तो मेरी स्पीड बढ़ जाएगी। तो मैं एक बार करता हूँ क्लिक फास्ट फॉरवर्ड पे। तो गाइज आप देखिए दो इंटू, आप सेकंड देखिए ऊपर मेरे कितने फास्टली हो गए हैं। दोबारा क्लिक करूंगा फोर इंटू, दोबारा करूंगा एट इंटू और अगेन करूंगा तो sixteen into maximum. So basically ये ऑप्शन थे कि कैसे आप Recording को फास्ट वे में चेक कर सकते हैं। तो यहाँ से आप इसको पॉज कर दीजिए अगर आपको रोकना है तो। तो वापस आप इसे बैक से क्लिक कर दीजिए यहाँ पे, तो क्लिक करेंगे तो एट फोर टू और स्पीड वन, तो वन की स्पीड नॉर्मल स्पीड होती है। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं अपनी Recording. गाइस इसके अलावा और भी कोई मन में डाउट रह गए हो, मेरे चैनल पे बेसिक से प्रो तक सारी वीडियो अवेलेबल है। Hikvision को लेकर, सीपी प्लस को लेकर, जल्दी दहुआ की सीरीज आने वाली है, टीवीटी आने वाला है। तो अगर आप CCTV कैमरे का काम करते हैं तो ये चैनल आपके लिए मस्त है, आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप यूजर हैं तो आप Hikvision, सीपी प्लस, दहुआ जो भी डीवीआर यूज करते हैं उसकी यूनिक सेटिंग, गाइस मैं आपको गारंटीड कह सकता हूं कि ऐसे कई सारे ऑप्शंस होंगे जो आपको पता नहीं होंगे, जो आपको वीडियो में देखने को मिलेंगे। तो प्लेलिस्ट का ऑप्शन नीचे है, आप सारी वीडियो देख सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो please click on the like button, channel पसंद आता है तो सब्सक्राइब क्लिक करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी फ्यूचर में वीडियो अपलोड करूं आप तक वीडियो सबसे पहले पहुंच जाए। मन में कोई डाउट रह गया हो तो कमेंट बॉक्स में राइट कर दीजिए। कोई भी क्वेश्चन ऐसा होगा जिसके रिगार्डिंग वीडियो नहीं बनी होगी तो उसके रिगार्डिंग वीडियो बनाने की कोशिश जरूर करूंगा। Thank you so much इस वीडियो को इतना लंबा देखने के लिए। Take care.